कोर्ट में अगर केस करने के लिए आप जाएँ तो बिना सबूतों के तो काम चलता नहीं है। जो बात आप, जिस बात को आप साबित करेंगे, प्रूफ करेंगे, वही बात मानी जाएगी। हवा में बात कोर्ट में नहीं होती है। इस वजह से सबूतों को समझना ज़रूरी है, एविडेंस को समझना ज़रूरी है। जब कभी भी हम एविडेंस की बात करते हैं तो एक कानून ध्यान में आता है और ये कानून है इंडियन एविडेंस एक्ट 1872। जी हाँ, इंडियन एविडेंस एक्ट, हिंदी में इसे साक्ष्य अधिनियम भी कहते हैं। अब इसकी जो धारा है सेक्शन 65, वो दो तरीके के एविडेंस के बारे में बात करती है। सबसे पहला तो ओरल डॉक्यूमेंट और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। ओरल डॉक्यूमेंट मतलब मौखिक तौर पर किसी ने कही सुनी, कही इस तरीके की जो बातें आती है वो ओरल एविडेंस में आ जाती हैं। और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जो दस्तावेजी फॉर्म में है, ये ज़्यादा ऑथेंटिक होते हैं। भाई कहने पे क्या है, आज मैंने कुछ कहा कल कुछ और कह दूंगा, लेकिन जो डॉक्यूमेंट में एक बार लिखा हुआ है वो बार बार बदला पलटा नहीं जा सकता। अब जो डॉक्यूमेंट्री, अब देखिए जो काइंड ऑफ एविडेंस है, जो एविडेंस होते हैं, सबूत होते हैं, उसके भी दो तरीके मैंने आपको बताए। पहला हो गया आपका ओरल, ओरल जो कि मौखिक होता है, दूसरा होता है डॉक्यूमेंट्री। डॉक्यूमेंट्री को समझना ज़रूरी है। मैक्सिमम जो कोर्ट में काम होते हैं वो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस पर ही आधारित होते हैं, चाहे वो फैमिली हो, चाहे वो क्रिमिनल हो, चाहे वो सिविल, कोई भी हो लिटिगेशन। मैक्सिमम जो 90% आपके एविडेंस कोर्ट में काम आते हैं वो होते हैं डॉक्यूमेंट्री फॉर्म के। अब ये भी दो तरीके के हैं, पहला होता है प्राइमरी, दूसरा होता है सेकेंडरी। इसी को ज़रा समझते हैं, आपके काफ़ी काम आने वाली बात है, ज़रा ध्यान से समझिएगा। जो प्राइमरी एविडेंस होते हैं और जो सेकेंडरी एविडेंस होते हैं वो क्या है, सेक्शन 65 इसको ध्यान में रखें, जो कि ये बताता है कि सेकेंडरी एविडेंस तब दिए जा सकेंगे जब प्राइमरी एविडेंस ना उपलब्ध हो या उसके कुछ कंडीशंस फुलफिल ना हो रही हो। किस तरीके से जो सेकेंडरी एविडेंस होते हैं वो बेसिकली पार्ट होते हैं या आ, उसी का एक सब्सटीट्यूटेड डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिसे हम सेकेंडरी एविडेंस कहते हैं। अब जब बोनाफाइड इंटेंशन है, मतलब आप बिल्कुल जेन्युइन तरीके से कोर्ट को बता रहे हैं कि भाई हम असमर्थ हैं या प्राइमरी डॉक्यूमेंट्स हम सबमिट नहीं कर सकते, उस कंडीशन पर कोर्ट अगर चाहे तो आपके सेकेंडरी एविडेंस को कंसीडर कर सकती है, नहीं कर सकती है। ये कोर्ट का डिस्क्रिशनरी पावर है, ये उसका स्वतंत्र अधिकार है। किसका? कोर्ट का। अमूमन कोर्ट कर लेती है, लेकिन उसकी कुछ कंडीशंस होती हैं कब सेकेंडरी एविडेंस कंक्लूड किया जाएगा। <clears throat> अगर आप अपना केस लड़ रहे हैं तो आप ऑब्जेक्शन भी ले सकते हैं। ऑब्जेक्शन इस बात का, आपत्ति इस बात की कि अगर मान लीजिए आपका जो विरोधी है वो जब सेकेंडरी एविडेंस सबमिट कर रहा है तो उस सेकेंडरी एविडेंस की भी कंडीशंस होती हैं कि कब वो सबमिट किया जाएगा, कोर्ट के सामने दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, तब आप आपत्ति ले सकते हैं। और अगर आपको सेकेंडरी एविडेंस कोर्ट में सबमिट करना है तो वो भी ध्यान रखें, उसकी कुछ कंडीशंस होती हैं। कंडीशंस क्या होती हैं? सबसे पहली बात तो मैंने आपको बता दी कि डिस्क्रिशनरी कोर्ट है, कोर्ट का एक डिस्क्रिशन है, कोर्ट का एक स्वतंत्र अधिकार है जहां पर वो इन एविडेंसेस को कंसीडर कर सकती है या नहीं। किसे? प्राइमरी तो कंसीडर करेगी, बट सेकेंडरी एविडेंस कंसीडर करेगी, मान्य करेगी, नहीं करेगी, आ, ये कोर्ट का स्वतंत्र एक अधिकार होता है। अब उसकी कंडीशंस क्या है?
सबसे पहली कंडीशन या सर्कमस्टेंस ये होती है कि जहाँ पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को प्रूफ नहीं किया जा सके या प्रोड्यूस नहीं किया जा सके और या कि वो पार्टी की रीच से बाहर है, उसके पास नहीं है या उसके अधिकार में नहीं है। आप ऐसा समझें कैसे? फॉर एग्जाम्पल, मुझे कोर्ट के सामने अपनी एज प्रूफ करने के लिए, अपनी उम्र को साबित करने के लिए एक डॉक्यूमेंट सबमिट करना था। कौन सा? मेरा बर्थ सर्टिफिकेट। कुछ कंडीशन ऐसी है जहाँ पर स्कूल ने, कॉलेज ने या कहीं पर मेरा बर्थ सर्टिफिकेट रखा हुआ है अपने पास में और उस बर्थ सर्टिफिकेट की एक फ़ोटो कॉपी, एक जेरोक्स कॉपी, एक दूसरी जो कॉपी है वो मेरे पास में अवेलेबल है और वो मैं कोर्ट को प्रोड्यूस कर रहा हूँ बाय गिविंग जस्टिफिकेशन कि जो मेरा ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट है वो इस इस जगह पर जमा है जिसे मैं अभी नहीं दे सकता। दूसरा कंडीशन, मान लीजिए आपका जो ट्रांसफर सर्टिफिकेट होता है स्कूल का या कॉलेज का या किधर का भी, तो वो ट्रांसफर सर्टिफिकेट ओरिजिनल आप कोर्ट में सबमिट ना करें ये कहते हुए कि भाई मेरी जो पढ़ाई चल रही है वहाँ पे कॉलेज वालों ने रखा हुआ है और उनके नियम के अनुसार वो रखे रहेंगे जब तक वहाँ पर मेरे ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन या जो भी स्टडी है वो कंप्लीट नहीं हो जाती। तो ये आपका एक तरीका होता है जहाँ पर आप सेकेंडरी एविडेंस को कोर्ट में कंसीडर करवा सकें। <clears throat> दूसरी बात, जो प्राइमरी एविडेंस है वो आपके पास में नहीं है। ज़मीन जायदाद के मामले होते हैं फॉर एग्जाम्पल, या क्रिमिनल के कुछ मैटर्स होते हैं। अब चार्जशीट, चार्जशीट की कॉपी आपके पास में नहीं है क्रिमिनल में, तो आप कैसे दे देंगे? वो तो पुलिस के पास में है या डिपॉजिट है कोर्ट में ही जमा है या किधर पे भी, आपके पास ओरिजिनल कॉपी नहीं, तो उसकी जो जेरोक्स कॉपी है, उसकी जो फोटो कॉपी है, वो जब आप कोर्ट में देंगे या उसका कोई पार्ट आप कोर्ट में देंगे तो सेकेंडरी एविडेंस हो जाएगा। आपको कोर्ट को ये बताना पड़ेगा कि भाई ऐसी ऐसी कंडीशन है। या कि मान लीजिए सिविल का कोई मामला चल रहा है, ओरिजिनल जो प्रॉपर्टी के रजिस्ट्री के डॉक्यूमेंट है या सेल डीड है या गिफ्ट डीड है या मॉर्टगेज के कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं या कुछ भी, वो पेपर्स आपके पास में नहीं है, वो या कि बैंक के पास में गिरवी रखे हुए हैं, मॉर्टगेज रखे हुए हैं, या कि जिनके साथ में आप मामला लड़ रहे हैं ओरिजिनल अगर उनके पास में है, उसकी केवल और केवल जेरोक्स कॉपी है, वसीयत के केस में ऐसा काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उस कंडीशंस पर आप कोर्ट को ये कन्विंस करेंगे कि यहाँ पर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपके पास में नहीं, किसी सेकेंड या थर्ड पार्टी के पास में है, तो इस वजह से कोर्ट या कि उनको डायरेक्ट करे, अदरवाइज मेरे सेकेंडरी एविडेंस को एडमिट करे। तो एक कंडीशन ये होती है जहाँ पर आपके पास में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है और उसकी जेरोक्स या फोटोकॉपी आप कोर्ट में सबमिट करते हो, उसकी कुछ कंडीशन स्पेसिफाइड होती है। मैक्सिमम ये सिविल केस में होता है, जैसे वसीयत चैलेंज करना है, मॉर्टगेज के कुछ डॉक्यूमेंट्स बैंक के पास में, एनबीएफसी के पास में गिरवी रखे हुए हैं, वहां पर भी इसका जिक्र होता है। तीसरी कंडीशन ये है कि जब वो पब्लिक डॉक्यूमेंट हो, पब्लिक डॉक्यूमेंट मतलब मान लीजिए कोर्ट कचहरी से ही संबंधित कुछ ऐसे हैं जो आपके कस्टडी में नहीं है। अब जो ऑफिशियल गैजेट पास हुआ होगा सरकार का, तो सरकार के अपने रखा हुआ है, उन्होंने तो ऑनलाइन जो पब्लिश कर दिया उसकी कॉपी आप कोर्ट में सबमिट कर रहे हो, तो it is to be considered as primary evidence और नॉट?
ये एक जो मैटर है वो कोर्ट को फिर देखना पड़ेगा। तो अगर आप वो कॉपी प्रोड्यूस कर रहे हो तो आपको ये बताना पड़ेगा कि it is a part of public document, और अगर पब्लिक डॉक्यूमेंट का पार्ट है या ओरिजिनल गुम गया है इसका, या कि गवर्नमेंट के पास में गिरवी रखा हुआ है या गवर्नमेंट के पास में संरक्षित रखा हुआ है और उसकी एक सर्टिफाइड कॉपी आपके पास में, तो that can be considered as an secondary evidence by the court. ये भी एक है। चौथी कंडीशंस ये होती है जहां पर जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो बहुत सारे बल्कि डॉक्यूमेंट्स हैं। मान लीजिए हज़ार पन्नों के डॉक्यूमेंट्स, आपका आ, कोई काम चल रहा था, रोड कंस्ट्रक्शन वगैरह का कोई केस चल रहा था, इस तरीके के मामले में बहुत लंबी लंबी मोटी मोटी सरकारी दस्तावेज से संबंधित फाइलें होती हैं। अब वो पूरा का पूरा इतना बड़ा मोटा बंच तो आप कोर्ट के सामने प्रोड्यूस करोगे नहीं, तो अगर उसमें कोई एक्सपर्ट या स्किल्ड पर्सन की ओपिनियन है जो कोर्ट एविडेंस के तौर पर एडमिट कर सकती है तो भी आप दे सकते हो और कोर्ट इसे सेकेंडरी एविडेंस के तौर पर एडमिट कर सकेगी। तो ये बहुत सारी कंडीशंस होती हैं जहां पर मैक्सिमम डॉक्यूमेंट जो हम सप्लाई करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, वो सेकेंडरी एविडेंस के तौर पर करते हैं और कोर्ट चाहे तो सेकेंडरी एविडेंस आपके कंसीडर कर सकती है, डिस्क्रिशनरी पावर है, लेकिन आपको ज़रा कन्विंस करना पड़ेगा और उसकी जो कंडीशन या सर्कमस्टेंसेज होती हैं वो क्या होती हैं वो मैंने आपको बताने की कोशिश की। जिक्र किया था सेक्शन 65 बी का। प्राइमरी सेकेंडरी एविडेंस समझना काफ़ी ज़रूरी, प्राइमरी में तकलीफ नहीं आती, सेकेंडरी में कोर्ट का कंसिडरेशन होता है, इस वजह से वो एडमिटेड फैक्ट होना चाहिए। इसके अलावा भी एक कंडीशन ये होती है जब जिस पार्टी के साथ में आप केस लड़ रहे हैं अगर उसने किसी और जगह पर किसी और डॉक्यूमेंट के थ्रू इस पार्ट को एडमिट कर रखा है, उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट जो सेकेंडरी आप कोर्ट में प्रोड्यूस कर रहे हो, अगर उसने एडमिट कर लिया अपने एग्जामिनेशन में या क्रॉस एग्जामिनेशन में, तो भी आपका जो एविडेंस है सेकेंडरी तौर पर कोर्ट कंसीडर करेगी। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस कमेंट बॉक्स में इस वीडियो के आप मेंशन कर सकते हैं अगर कोई प्रश्न है, मैं कोशिश करूंगा आपके प्रश्न का उत्तर देने के लिए। अगर मुझे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है जहां से डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके आपकी और मेरी हो जाएगी बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें।